आज हम लोग डिसकस करेंगे कि पेट्रॉल पंप पे आप नाइट्रोजन भरने का व्यूसाय कैसे शुरू कर सकते हैं, इसमें क्या इन्वेस्टमेंट आती हैं, इस तरीके से हम इस बिजनस को स्टार्ट कर सकते हैं पेट्रॉल पंप के साथ मिल करके और लाखो रुपय कमा स सकते हैं इन सारी चीजों को समझने के लिए इस वीडियो को आप देखिए और बिजनस को समझी है उसके बाद आप अगर चाहते हैं बिजनस करना तो आप किसी भी पिट्रोल पंप पे जा करके उनसे कंसर्ण करके अपना बिजनस स्टार्ट कर सकते हैं तो बेसिक कुछ हम लो में यूज होती है टायरों के लिए ठीक है नाइटोजन एक बहुत बड़ा डिमांड है अभी की डिट में क्योंकि जितने भी नए लोग हैं जो गाडियों को पैसनेट करके चला रहे हैं उनको पता है कि एक गाड़ी चलाना और चलाते चलाते कमफर्ट और एक सेफ सेजन में आप नाइटोजन फीलिंग करा सकते हो तो एक बहुत बड़ा यह मार्केट है अगर हम बात करें कि नाइटोजन का क्या चार्ज होता है पर टायर नाइटोजन का एक अगर हम राउंड फिगर एवरिज की बात करें तो 40 से 120 तक का चार्जेबल एमांट होता है आगर हम बात करें petrol pump ही क्यों कि petrol pump पे अल्रेडी हमें बहुत सारी ट्रैफिक मिलती है जो डैली बेसिस पे रन करती हैं उसके साथ-साथ हमारे घ्जिस्टिंग डे में रेसिडेंशियल एरिया के लोग होते हैं वो भी वहां तक पहुच जाते हैं जैसे माली जो आप अपने टाउन में पेट्रोल पंप पे गए, वहाँ पे एक सेटप लगाया, नाइट्रोजन फेलिंग का, उसमें कौन-कौन से मसीने जरूरत पड़ेगी, आपको एक नाइट्रोजन लेना होगा, और एक एयर कंप्रेसर, एयर कंप्रेसर भी बहुत का एरिया आपको चाहिए होगा, चार फिट आपकी चौडाई हो, छे फिट उसकी लंबाई हो, उतने ही एरिया में ये इंस्टालेशन हो जाता है, और इंस्टालेशन होने के बाद, वहाँ पे आप चाहो तो रिमोटली नाइट्रोजन का अब्डेटेड वर्जन है, जो र दूसरा कंसर्ण यह है, अगर आप सेमी आटोमेटिक पर जाते हो, तो एक लड़का वहाँ पर रख करके आप नाइट्रोजन फिलिंग सर्विस को स्टार्ट कर सकते हो, अब इसमें मुनाफ़ा क्या हो सकता है, और कैसे होगा, मुनाफ़ा वैसे होगा, जब भी जितने भी ट्रैफिक वहाँ पर आ रहे हैं, आप अच्छा सा एक बोर्ड लगवा देते हो, और थोड़ी सी कंसर्ण देते हो, कि यह हमारे प्राइज है, और उसकी भिहाब पर ही वहाँ पर ट्रैफिक आएगी, आप से नाइटोजन डलवाएगी, और आप उस नाइटोजन के जो भी आप फिक्स करते हो, अपने एरिया वाइस में, मालों कि आप 40 रुपए ही पर रहे चार्ज कर रहे हो, बाइक पर 20 रुपए कर रहे हो, तो मोटी मोटा अगर आप बात करो, कि पचास सो गाड़ीयों की ट्रैफिक तो पर डे की रहती ही रहती है, लोगों को उसकी ज सकते हो, तो कर सकते हो, तो इस तरीके से आप इसको स्टार्ट कर सकते हो, इसमें जो इन्वेस्टमेंट आएगा, वो करीब आपका 1-5 रुपए की बीच में होता है, अगर आपके पास second hand compressor है, तो एक nitrogen मसीन आप 70,000 रुपए का लेकर के, 70-80,000 अच्छे ब्रांड का जैसे आप concern कर सकते हो, हमारे दे गए नमबर ते, तो और भी detail मसीन के बारे में भी हम दे सकते हैं, तो ये सारी चीजें आप करके start कर सकते हो, उसके लिए आपको क्या procedure करना होगा, तो पहले आपको एक कोई भी petrol pump जहां पे nearby आपके हाँ traffic दिख रहा है, कि उस petrol pump पे traffic है, और वहा के मालिक से या मेनेजर से जा करके अपना concern रख सकते हो, अपनी बातों को रखने के बाद एक normal आप चाहो तो agreement कर सकते हो उनके साथ, कि मुझे इतने दिन का यहाँ पे दे दो, आप जगह हैं पॉइंट दे दो, जहाँ पे हम अपना ये setup लगाएंगे, वो वैसा ही है, जैस पॉलूशन का एक setup लगा होता है, अब मुमन देखोगे, tier 1, tier 2 city में हर petrol pump पे एक pollution center होता है, तो उसी तरीके से आप इस nitrogen का एक installation करा सकते हो, और अच्छे मुनाफ़े बना सकते हो, तो thank you to all my viewers, best wishes to you.